Chandrayaan three हो सकता है जिंदा, विक्रम लैंडर और pragyan rover से साधा जा सकता है संपर्क। जी हां, बिल्कुल ठीक सुना आपने, chandrayaan 3 से फिर से संपर्क साधा जा सकता है। दरअसल chandrayaan 3 mission की कामयाबी के बाद उसे स्लीप मोड में डाल दिया गया था। शिव शक्ति पॉइंट पर एक बार फिर सुबह हुई, जिसके बाद लगातार वैज्ञानिक विक्रम लैंडर और pragyan rover को जगाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन संपर्क स्थापित नहीं हो रहा। इसरो के साइंटिस्ट लगातार प्रयास कर रहे हैं। भारत ने अगस्त में chandrayaan 3 mission में कामयाबी हासिल की थी। chandrayaan 3 से जुड़े जितने भी लक्ष्य थे वो पूरे हो गए। इसके बाद विक्रम लैंडर और pragyan rover को स्लीप मोड में डाल दिया गया। चांद पर सुबह होने के बाद अब फिर इन्हें जगाने की कोशिश हो रही है। यूरोपीय स्पेस एजेंसी का फ्रेंच गुयाना स्टेशन भी इन्हें जगाने के लिए लगातार सिग्नल भेज रहा है, लेकिन संपर्क स्थापित नहीं हो पा रहा। माना जा रहा है कि शायद ये फिर ना उठें, लेकिन पहले भी ऐसा हुआ है कि जिन अंतरिक्ष यानों को पूरी तरह से खत्म माना गया वो फिर चलने लगे। जनवरी दो हज़ार अठारह में शौकिया खगोल शास्त्री स्कॉट टिली ने एक ट्रांसमीटर सिग्नल को पकड़ा था। बाद में उन्हें पता चला कि ये नासा का इमेज सैटेलाइट है, जिसे पृथ्वी की स्टडी के लिए बनाया गया था। स्पेस एजेंसी ने दो हज़ार पाँच में इससे संपर्क खो दिया था। तेरह साल बाद भी जब इसे खोजा गया तो इसकी बैटरी पूरी तरीके से चार्ज थी और काम कर रही थी। नासा ने भी सैटेलाइट को दोबारा खोजने से जुड़ी पुष्टि की थी। नासा ने तब कहा था कि इसके वैज्ञानिक यंत्रों को ऑन किया जाएगा। दरअसल स्कॉट लगातार भारत के chandrayaan 3 पर भी नजर बनाए हुए हैं। उनका कहना है कि चांद पर गड्ढे और पहाड़ हैं, कई बार सतह के बराबर न होने से रेडियो सिग्नल नहीं पहुंचता। उन्होंने एक ट्वीट में कहा कि अगर मैं इसरो की जगह होता तो chandrayaan 3 के लैंडर को लेकर क्या करता, मैं अगले चंद्र दिवस तक सिग्नल भेजता रहता, चंद्र रात्रि के बाद सुबह फिर सिग्नल भेजता। इस थोड़े से प्रयास से बड़ा लाभ मिल सकता है। इसके साथ उन्होंने नासा की सैटेलाइट को खोजने के बारे में भी बताया। साल दो हज़ार बीस में उन्होंने अमेरिका की एक मिलिट्री सैटेलाइट खोजी थी जो खराब और बंद मानी जा रही थी। अब आपको बताते हैं कि आखिर चंद्रयान को हुआ क्या है। पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमती है, इस वजह से दिन और रात जल्दी आते हैं, लेकिन चांद पर ऐसा नहीं होता। चांद अपनी धुरी पर नहीं घूमता, बल्कि सिर्फ पृथ्वी का चक्कर लगाता है। इसी वजह से हमें इसका एक हिस्सा दिखता है। जब चांद पृथ्वी से चमकता दिखे तो उस जगह सुबह होती है। चांद पर चौदह दिन और चौदह रातें मिलाकर एक दिन होता है। सुबह के समय वहां का तापमान सौ डिग्री सेल्सियस से ज्यादा गर्म होता है। वहीं रात में तापमान माइनस दो सौ डिग्री से नीचे चला जाता है। विक्रम और प्रज्ञान के यंत्रों को ऐसा नहीं बनाया गया जो इतनी ठंड में रह सकें। इसी कारण माना जा रहा है कि ये खराब हो चुके होंगे।